आरे भाई को अभी बबारोसा गोसबसार उसका तासा आएगा जी आ जाएगा, जब आजात रहेक तो आजाएगा नहीं गिंदि आरे भाई का इंटर्वू दिया जा रहा हो, उससे बारे में भूझे जा रहा है कहा ये भी जा रहा है कि अख्लेश यादो उससे जाकर मिले इस वज़े से ये सारी चीजे हुए अख्लेश भी आचानक से आये थे मिलने इस आरश से मिले हमसे मिलने इस सरकार से मतलब परसासर थोड़ी न लड़ पाएं कि अरेश जी सबसे पहले सवाल तो मेरा यह है आप से आप मुलूप से कहा के रहने वाले है और यह पूरी घटना सारस वाली है क्या है सारस की घटना लगबवक आज से एक साल पहले की है हम खेळ गए हुए थे वहां मैं साथ मेरे उड़के याँ जिनु कहीं निकलजाता है यह जो है यह अपने परिवार के साथे चला जाता था परिवार प्रसाम को मेरे पास वापस आ जाता था और आज तक हमने इसे कभी बांध के नहीं रखा था ना कहीं कैद करके रखा था ये बिल्कुल इदम आजाद था जब दिल करता है इसका आता था जब दिल करता था जंकर चला जाता था आपने देखा होगा कि वन विभाग की टीम जब उसे ले गई उसके बाद समाजवादी पार्टी के उससे ट्वीट किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि अकले श्यादों उससे जाकर मिले इस वजए से ये सारी चीज़े हुई आपको क्या लगता है पुरे मामने पर ये तो सब्सक्राइब कोई नियम होगा इसी तहद ले गए हो जी इसलिए हम कोई उसका विरोध नहीं के ले जाने का क्योंकि वो ले जाने दिया अराम से समाजवादी पार्टी और अखले शादों जो कह रहा है उन बातों से आप कितना सहमार्ट है कि हो सकता है उसी वज़ा से हो क्या बोल सकते हैं उसके विसे में पीसरी चीज यह कि कब लेने आए क्या क्या हुआ किस तरह से आपको सूचना दी गई पूरा प्रक्रण क्या है वो कल लगभग 12 बज़े करीब आये थे फोन आया हमारे पास के भी आ रहे हैं मिलने आप से तो हमके जैसे धेर सारे अधिका वो वीडियो वाइरल हो रहा है उसे ले गए हैं अखले शादो ने भी इस पर अपना बयान दिया है तीसरी चीज यह है कि समझवादी पार्टी मेडिया से ट्वीट किया गया है उसके बाद कैसी चीज़े हैं क्या क्या चीज़ें आपके सामने आ रही हैं या लोग आपसे क्या हुआ था अचानक से आया था मिलने इसारत से मिले हमसे मिले जो आसपास की लोग आए उदे सबसे मिले बाकी राजनीत से कोई नहीं हुए तो आप यही करना चाते हैं जहां भी रखें उसको आजाद रखें और डाल चावल सब्जी यही ज़्यादा खाता था उसके ख पास पास